दोस्तों, शुरुआत करेंगे नंबर बीस से। नंबर बीस पर थी तुमसे अच्छा कौन है, शम्मी कपूर और बबीता थे लीड रोल में। डायरेक्टर प्रमोद चक्रवर्ती, म्यूजिक दिया था शंकर जयकिशन जी ने। इसके गाने बहुत ही ज़्यादा फेमस थे, जैसे जन्म जन्म का साथ है और तुमसे अच्छा कौन है। दोनों ही गाने रफ़ी जी ने गाए थे। बजट था पचास लाख का, इंडिया से कमाई हुई थी बासी लाख, पूरी दुनिया से एक करोड़ साठ लाख। बॉक्स ऑफिस पर मूवी एवरेज थी। उन्नीस नंबर पर थी इत्तेफाक। इसके लीड रोल में थे राजेश खन्ना और नंदा जी। इस मूवी के डायरेक्टर थे यश चोपड़ा और बजट था पचास लाख का, इंडिया से कमाई हुई थी पचासी लाख, पूरी दुनिया से एक करोड़ सत्तर लाख और बॉक्स ऑफिस पर मूवी सेमी हिट थी। अठारह पर थी अनजाना। राजेंद्र कुमार और बबीता थे इस मूवी के लीड रोल में। डायरेक्टर मोहन कुमार, म्यूजिक दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने। इसके गाने काफ़ी हिट थे, जिनमें से कुछ थे हम बहनों के लिए मेरे भैया लता जी ने गाया था और रिमझिम के गीत से अवन गाए और एक बहुत ही प्यारा सॉन्ग था कि जान चली जाए जिया नहीं जाए। बजट था सत्तावन लाख का, इंडिया से कमाई हुई थी अट्ठासी लाख, पूरी दुनिया से एक करोड़ सत्तर लाख, मूवी एवरेज थी। सत्रह पर थी चिराग। सुनील दत्त, आशा पारेख और ललिता पवार थे लीड रोल में। डायरेक्टर राज खोसला, म्यूजिक मदन मोहन जी का था। इस मूवी में लता जी का गाना बहुत ही प्यारा था एक, तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है। पचास लाख के बजट में बनी थी, नब्बे लाख इंडिया से कमाई हुई थी, एक करोड़ अस्सी लाख पूरी दुनिया से। मूवी अबाव एवरेज थी। सोलह पर थी आदमी और इंसान। धर्मेंद्र, सायरा बानो, फिरोज खान और मुमताज़ थे लीड रोल में। फिरोज खान को बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड मिला था इस मूवी के लिए। डायरेक्टर थे यश चोपड़ा और इसे म्यूजिक दिया था रवि जी ने। बजट था साठ लाख का, इंडिया से कमाई हुई थी नाइन्टी फाइव लाख, पूरी दुनिया से एक करोड़ अस्सी लाख, मूवी अबाव एवरेज थी। पंद्रह पर थी तलाश। राजेंद्र कुमार, शर्मिला टैगोर थे इस मूवी के लीड रोल में। डायरेक्टर ओ पी रलन थे और इसे म्यूजिक दिया था एस टी बर्मन जी ने। इसके गाने बहुत ही ज़्यादा फेमस हुए थे, जिनमें से कुछ थे आज को जनली रात माँ और पलकों के पीछे से क्या तुमने कह डाला। बजट था पचपन लाख का, इंडिया से कमाई हुई थी एक करोड़ की, पूरी दुनिया से दो करोड़ की, मूवी अबाव एवरेज थी। चौदह पर थी प्यार ही प्यार। लीड रोल में थे धर्मेंद्र और वैजयंती माला। डायरेक्टर बप्पी सोनी, म्यूजिक दिया था इसे शंकर जयकिशन जी ने। इसका एक बहुत ही प्यारा सॉन्ग था मैं कहीं कवि न बन जाऊं। साठ लाख के बजट में बनी थी, एक करोड़ इंडिया से कमाई हुई थी, दो करोड़ दस लाख पूरी दुनिया से, मूवी अबाव एवरेज थी। तेरह पर थी डोली। राजेश खन्ना और बबीता थे इस मूवी के लीड रोल में। डायरेक्टर थे आदुर्ति सुब्बाराव, म्यूजिक दिया था रवि जी ने और इसके गाने भी काफ़ी अच्छे थे, जिसमें था डोली चढ़ के दुल्हन ससुराल चली और बहुत ही प्यारा सॉन्ग था सजना साथ निभाना। बजट था पचपन लाख का, एक करोड़ दस लाख इंडिया से कमाई हुई थी, दो करोड़ बीस लाख पूरी दुनिया से, मूवी सेमी हिट थी। बारह पर थी यकीन। धर्मेंद्र और शर्मिला टैगोर थे इस मूवी के लीड रोल में। डायरेक्टर थे ब्रिज सदाना, म्यूजिक दिया था शंकर जयकिशन जी ने। इसका एक बहुत ही फेमस सॉन्ग था घर तुम बुला न दोगे, दो वर्जन में था, फीमेल और मेल दोनों में ही बहुत ही फेमस सॉन्ग था। साठ लाख के बजट में बनी थी, एक करोड़ पच्चीस लाख इंडिया से कमाई की थी, दो करोड़ चालीस लाख पूरी दुनिया से। मूवी सेमी हिट थी। ग्यारह पर थी वारिस। जितेंद्र और हेमा मालिनी थे इस मूवी के लीड रोल में। हेमा मालिनी जी के ये दूसरी मूवी थी, पहली मूवी थी उनकी सपनों का सौदागर। डायरेक्टर थे रामाना और म्यूजिक दिया था इसे आर डी बर्मन जी ने। और उसका बजट था अड़तालीस लाख, एक करोड़ पच्चीस लाख दुनिया से कम, इंडिया से कमाई थी, दो करोड़ पचास लाख पूरी दुनिया से। मूवी हिट थी। दस पर थी साजन। मनोज कुमार और आशा पारेख थे इस मूवी के लीड रोल में। एक छोटे से रोल में शत्रुघ्न सिन्हा थे। ये शत्रुघ्न सिन्हा जी की पहली मूवी थी। डायरेक्टर थे इस मूवी के मोहन सहगल जी। म्यूजिक दिया था इसके लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने। इसके भी गाने बहुत ही ज़्यादा फेमस हुए थे। मनोज कुमार और आशा पारेख के साथ में ये आखिरी मूवी थी। इसके कुछ फेमस सॉन्ग थे रेशम की डोरी और साजन साजन पुकारूं गलियों में। ये सॉन्ग दो बार था, मेल वर्जन और फीमेल वर्जन। मेल में गाया था रफ़ी जी ने और फीमेल में लता जी ने। पचास लाख के बजट में बनी थी, एक करोड़ तीस लाख इंडिया से कमाई हुई थी, दो करोड़ साठ लाख पूरी दुनिया से। मूवी हिट थी। नौ पर थी जिगरी दोस्त। जितेंद्र और मुमताज़ थे इसके लीड रोल में और जितेंद्र और पूनम सिन्हा थे। जितेंद्र का डबल रोल था, एक के साथ मुमताज़ थी, एक के साथ पूनम सिन्हा थी। डायरेक्टर थे रविकांत नगेचा। म्यूजिक दिया था इसे लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने। इसके फेमस सॉन्ग थे दिल में क्या है, जिसे पर्दे पर पूनम जी और जितेंद्र जी ने गाया था, और दूसरा था रात सुहानी जाग रही है, जिसे पर्दे पर जितेंद्र और मुमताज़ पर फिल्माया गया था। पचपन लाख के बजट में बनी थी, एक करोड़ पच्चीस लाख इंडिया से कमाई हुई थी, दो करोड़ पचहत्तर लाख पूरी दुनिया से। मूवी हिट थी। आठ पर थी बंधन। राजेश खन्ना और मुमताज़ थे इस मूवी के लीड रोल में। Director Narendra Bedi, as a director Narendra Bedi की ये पहली फिल्म थी। म्यूजिक दिया था इसे कल्याण जी आनंद जी ने। राजेश खन्ना जी की ये पहली हिट फिल्म थी। इससे पहले उनकी सब फिल्में फ्लॉप थी। साठ लाख के बजट में बनी थी, एक करोड़ चालीस लाख इंडिया से कमाई हुई थी, दो करोड़ अस्सी लाख पूरी दुनिया से और मूवी हिट थी। सात पर थी आया सावन झूम के। धर्मेंद्र और आशा पारेख इस मूवी के लीड रोल में थे। इन दोनों के साथ में ये तीसरी हिट फिल्म थी, तीसरी हिट थी। डायरेक्टर थे रघुनाथ जालानी और म्यूजिक दिया था इसे लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने। इसके गाने भी बहुत ही ज़्यादा फेमस थे। टाइटल सॉन्ग आया सावन झूम के बहुत ही अच्छा था और सबसे प्यारा था साथिया नहीं जाना कि जी ना लगे। इस मूवी का बजट था बासठ लाख का, इंडिया से कमाई थी एक करोड़ पचास लाख, पूरी दुनिया से तीन करोड़। मूवी हिट थी।
छः पर थी जीने की राह। जितेंद्र, तनुजा और अंजलि कदम थे इस मूवी के लीड रोल में। डायरेक्टर एल वी प्रसाद और म्यूजिक दिया था इसे लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने। म्यूजिकल हिट थी। इस म्यूजिक का, इस मूवी का हर गाना बहुत ही ज़्यादा हिट हुआ था। लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी को बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर का अवार्ड मिला था और एक गाना था आप मुझे अच्छे लगने लगे, इसे, इसके लिए लता जी को बेस्ट प्लेबैक सिंगर का अवार्ड भी मिला था। मूवी का बजट था पचास लाख का, एक करोड़ साठ लाख इंडिया से कमाई हुई थी, पूरी दुनिया से तीन करोड़ पच्चीस लाख और मूवी हिट थी। पाँच पर थी इंतकाम। संजय खान, साधना और हेलन थे इस मूवी के लीड रोल में। साधना ने कुछ समय के लिए फिल्मों से ब्रेक लिया था क्योंकि उन्हें थायराइड का प्रॉब्लम था, उन्हें एक अच्छी हिट मूवी की ज़रूरत थी जो उन्हें मिल गई थी। ये डायरेक्टर थे आर के नैयर, म्यूजिक दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने। वैसे तो सब गाने इस मूवी के बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त थे, पर दो गाने खास थे क्योंकि ये लता जी ने गाए थे। ऐसे गाने पहले लता जी ने नहीं गाए थे। आ जाने जा और कैसे रहूँ चुप के मैंने पी ही क्या है। बजट था साठ लाख का, इंडिया से कमाई थी एक करोड़ पचहत्तर लाख, पूरी दुनिया से साढ़े तीन करोड़। मूवी हिट थी। चार पर थी prince. शम्मी कपूर और वैजयंती माला थे इस मूवी के लीड रोल में। डायरेक्टर थे लेख टंडन और इसे म्यूजिक दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने। और इसका बहुत ही फेमस सॉन्ग था बदन पे सितारे लपेटे हुए। बासठ लाख के बजट में बनी थी, दो करोड़ इंडिया से कमाई हुई थी, चार करोड़ पूरी दुनिया से मूवी हिट थी। तीन पर थी एक फूल दो माली। साधना, संजय खान और बलराज साहनी थे इस मूवी के लीड रोल में और डायरेक्टर थे देवेंद्र गोयल। म्यूजिक दिया था इसे रवि जी ने। इसका, इस मूवी का हर गाना ज़बरदस्त हिट था, पर एक गाने की मैं खास बात करूंगी जो था औलाद वालों फूलों फलो, ये इसका बेस्ट सॉन्ग था। पचपन लाख के बजट में बनी थी, दो करोड़ पचास लाख इंडिया से कमाई हुई थी, पाँच करोड़ पूरी दुनिया से मूवी सुपर हिट थी। दो पर थी दो रास्ते। धर्मेंद्र सॉरी राजेश खन्ना, मुमताज़, बिंदु थे इस मूवी के लीड रोल में। प्रोड्यूसर और डायरेक्टर थे राज खोसला। म्यूजिक दिया था इसे लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने। चंद्रकांत काकोड़े को बेस्ट स्टोरी का अवार्ड मिला था इस मूवी के लिए। हर गाना बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त हिट हुआ था इस मूवी का, जिसमें से एक मैं बताऊंगी ये रेशमी जुल्फ़ें और एक बहुत ही प्यारा सॉन्ग था बिंदिया चमकेगी चूड़ी खनकेगी। बजट था अस्सी लाख का, तीन करोड़ पच्चीस लाख इंडिया से कमाई हुई थी, साढ़े छः करोड़ पूरी दुनिया से मूवी सुपर हिट थी। एक नंबर पर थी आराधना। राजेश खन्ना और शर्मिला टैगोर दोनों के साथ में ये पहली मूवी थी, बहुत ही ज़बरदस्त मूवी थी। डायरेक्टर थे शक्ति सामंता, म्यूजिक दिया था एस डी बर्मन जी ने। मूवी के गाने इतने ज़्यादा हिट थे हर गाना बेमिसाल था, जितनी मूवी अच्छी थी उतना ही गाना, गाने अच्छे थे। गुनगुना रहे हैं भंवरे बेस्ट सॉन्ग था और उसके बाद कोरा कागज़ था और सबसे प्यारा सॉन्ग था इस मूवी का रूप तेरा मस्ताना। इस गाने के लिए किशोर कुमार जी को बेस्ट प्लेबैक सिंगर का अवार्ड मिला था, शर्मिला टैगोर को बेस्ट फीमेल एक्टर का अवार्ड मिला था और शक्ति सामंता जी को बेस्ट मूवी के लिए अवार्ड मिला था। Thanks for watching.